हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को Apna Guruji पे। मैं आपका दोस्त Surajit Paul आपको फिजिक्स के साथ मोहब्बत करवाने। If you want to learn physics in simple way then बने रहिए मेरे साथ Apna Guruji पे। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले क्लास टेंथ ICSE का सेकंड चैप्टर रिफ्रैक्शन के ऊपर। तो एग्जाम बहुत नज़दीक है, तो उसके बेसिस में हम लोग क्विक रिवीजन करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे सारा चीज़ क्या कर रहा हूँ, क्विक रिवीजन सीरीज में डाल रहा हूँ। तो ये सारा चीज़ क्विक रिवीजन होगा, फुल कम फुल स्पीड से हम लोग कंप्लीटली चैप्टर को करा कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे और कम समय के अंदर सारी चीज़ों को क्लियर करेंगे ताकि आपका एग्जाम में बहुत ज़्यादा मार्क्स स्कोर करे। तो वो स्टार्ट करते हैं चैप्टर। जो मेरा जो रिफ्रैक्शन आया, रिफ्रैक्शन, तो रिफ्रैक्शन सिंपली क्या होता है, when the light goes from one medium to another medium, एक मीडियम से लाइट दूसरे मीडियम में। मान लो यहाँ पे हवा है, यहाँ पे पानी है, लाइट हवा से पानी में गया तो वहाँ पे क्या होगा, एक मीडियम से दूसरे मीडियम लाइट जा रहा है तो वहाँ पे क्या होगा, रिफ्रैक्शन होगा। हमने सिंपली रिफ्लेक्शन के बारे में पढ़ा था, जैसे रिफ्लेक्शन क्या होता है, एक मीडियम से लाइट एंटर हुआ, उसी मीडियम स्ट्राइक होने के बाद अगर सेम मीडियम में रिटर्न हो रहा है, जिस मीडियम से गया उसी मीडियम में रिटर्न हो गया, तो हम लोग रिफ्लेक्शन बोलते हैं। जैसे कि मैं घर से किसी को मेरे कॉलेज में गया, वहाँ पर पढ़ाई किया, फिर से मैं घर में आया, तो वो मेरा क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्शन हो जाएगा। लेकिन रिफ्रैक्शन क्या होता है, एक मीडियम से दूसरे मीडियम। मान लो मैं यहाँ से भुवनेश्वर गया और भुवनेश्वर से मैं घर चला गया, तो यहाँ से भुवनेश्वर एक मीडियम था, ठीक है। मैं वहाँ से पहले किस में गया, बस में गया, बस में भुवनेश्वर तक गया, बस से उसके बाद भुवनेश्वर से मैं फ्लाइट में जयपुर तक गया, तो यहाँ पे मेरा मीडियम जो है चेंज हुआ। तो जब क्या होता है, light travels from one medium to another medium, एक मीडियम से लाइट दूसरे मीडियम को ट्रैवल करता है, ठीक है। पानी से हवा, हवा से पानी, पानी से ग्लास, ग्लास से पानी। तो अगर किसी भी मीडियम में चेंज हो रहा है तो वहाँ पे क्या बोलेंगे, रिफ्रैक्शन होगा। अब रिफ्रैक्शन क्या सिंपली बोलेंगे अगर मीडियम चेंज हो जाएगा, नहीं। रिफ्रैक्शन कब बोलेंगे, when the rays of light goes from one medium to another medium, the path of the light gets slightly bends. The bending of light when it goes from the one medium to another medium, that phenomenon is known as refraction of light. क्या होता है सिंपली, एक मीडियम से, ये एक मीडियम है मेरा, यहाँ पे मान लो क्या है, ग्लास है और यहाँ पे एयर है, तो यहाँ पे लाइट एंटर किया, एंटर करने के बाद क्या होगा, इसके पाथ में बेंड होगा। जो बेंडिंग ऑफ लाइट है, when it goes from one medium to another medium, that bending of light is known as the refraction of light. अब इसमें सिंपली क्या होता है, when the rays of light incident, हम लोग यहाँ पे ये क्या है, मेरा पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है, ये इंसिडेंट रे है, इंसिडेंट रे, ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, और यहाँ पे क्या करेंगे, उस पॉइंट के साथ एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो ये मेरा बन जाएगा नॉर्मल। अब नॉर्मल रे के बाद यहाँ पे कंडीशन आता है, जो रेज ऑफ लाइट बेंड होगा, अब बेंड ये किस तरफ होगा, ठीक है। तो बेंडिंग ऑफ लाइट का दो कंडीशन है, when the rays of light goes from the rarer medium to the denser medium, जब लाइट रेरर मीडियम से डेंसर मीडियम को जाएगा, it's bends towards the normal, normal के तरफ। इसको सिंपली कैसे जाना चाहिए था, इसको रे को ऐसे जाना चाहिए था, अगर मीडियम नहीं होता तो ऐसे जाता, लेकिन यहाँ पे रेरर मीडियम से डेंसर मीडियम गया, इसलिए क्या हो गया, टूवर्ड्स the normal ये बेंड हुआ। लेकिन when the rays of light goes from a rarer medium to denser medium, यहाँ पे मान लो ग्लास है, और यहाँ पे क्या है, एयर है। तो यहाँ पे जब लाइट इंसिडेंट होगा तो यहाँ पे नॉर्मल आ गया ये, तो सिंपली इसको ऐसे जाना चाहिए था लेकिन गया ऐसे। तो यहाँ पे क्या होगा, when the rays of light goes from rarer medium to denser medium it bends towards the normal, and when the rays of light goes from denser medium to rarer medium it goes away from the normal. ये नॉर्मल से दूर भागेगा और ये नॉर्मल की तरफ आएगा। तो this is the condition for the refraction. अब क्या आता है मेरा, यहाँ पे जो एंगल क्रिएट होता है, the angle between the incident ray and the normal ray is known as the angle of incidence, and the angle between the normal ray and the refracted ray that is known as the angle of refraction. ठीक है, अब यहाँ पे क्या होता है हमारा, जैसे लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन था उसी तरह हमारा यहाँ पे आता है लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन। अब लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन में पहला लॉ क्या बोलता गया मेरा, जो sine angle of I, sine of I by sine of R, sine angle of incident ray and sine angle of R is a constant. ये क्या होगा, एक तो कांस्टेंट होगा, जिसे हम क्या बोलेंगे, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बोलेंगे। क्या बोलेंगे, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इसे हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बोलते हैं। ठीक है, तो ये मेरा first law, sine of I by sine of R is a constant, इसे हम म्यू बोलते हैं, mu is a refractive index of the medium. ठीक है, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, दूसरा लॉ मेरा क्या बोलता है, the incident ray, the normal ray and the refracted ray, all the three rays of light lies in the same plane. ये जो तीनों रेज ऑफ लाइट है, ये incident ray, normal ray and refracted ray, तीनों क्या करेंगे, एक ही प्लेन में लाई करेंगे। ये क्या है मेरा लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन है। अब देखो मेरे मान लो यहाँ पे ये मीडियम, इस मीडियम का रिफ्रैक्ट, इस मीडियम वन है और ये मीडियम टू है, तो इसका जो refractive index one due to two कितना आ जाएगा मेरा, इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है mu two by mu one. ठीक है, तो ये मेरा क्या हो जाएगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, the refractive index of the medium two with respect to medium one. तो this is the refractive index medium two with respect to medium one. तो हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बोलते हैं। तो अलग अलग मीडियम का अलग अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होते हैं। ठीक है, अब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है पर्टिकुलरली मान लो किसी भी एक मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना होगा तो हम लोग वैक्यूम के साथ कंपेरिजन करके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल सकते हैं। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का सिंपली फॉर्मूला क्या होता है, mu equals to C by V. यहाँ पे सी बाई we क्या है, म्यू है मेरा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ये मेरा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, सी मेरा velocity of light in vacuum, vacuum में उसका वेलोसिटी कितना है, that is C, and C का वैल्यू तो हमें पता है three into ten to the power eight metre per second होता है। और वी क्या है, velocity of light, velocity of light in the given medium.
किसी भी गिवन मीडियम में स्पीड का वेलोसिटी कितना है, that is denoted by v। Suppose तुमको क्वेश्चन देगा, किसी भी एक मीडियम है, उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, 1.5 है, that mu is given as 1.5 and you have to find that what is the v, velocity of the light in the particular medium. एक मीडियम है जिस मीडियम का तुमको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया गया है और तुमको पूछा गया है कि what is the velocity of the light in that particular medium, तो कैसे निकालोगे? तो तुम्हारे पास फॉर्मूला क्या है, mu equals to c by v है, और तुम्हारे पास गिवन क्या है, म्यू का वैल्यू 1.5, सी का वैल्यू तुमको पता है, सी का वैल्यू कितना है 3 into ten to the power eight by V का वैल्यू कितना है नहीं पता, हमको वी चाहिए, तो दिस इंप्लाइज वी क्या हो जाएगा यहाँ पे 3 into ten to the power ten to the power eight by one point five, that is कितना हो जाएगा 2 into ten to the power eight metre per second. This is the answer. याद रखना जो भी आंसर लिख रहे हो कि नहीं गाइस बोर्ड एग्जाम में, तो आंसर को ऐसे बॉक्स में करोगे या तो फॉर्मूला जितने भी सारे लिख रहे हो उसको बॉक्स में करोगे, और जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं all the three rays lies in the same plane, ठीक है। तो यह जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स है उसको हाईलाइट करोगे या अंडरलाइन करोगे तो ज़्यादा मार्क फेच हो पाएगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, पढ़ाई करते रहो। और ये लेक्चर सीरीज जो है कंटिन्यू चलता जाएगा, स्पीड रिवीजन करेंगे सारे चैप्टर्स का, तो stay tune in the Apna Guruji channel so that you can score more marks in your examination. Thank you very much.